अलो डियर स्टुएंट्स, आज हम इनॉरनी केमिस्ट्री का नेक्स्ट चेप्टर स्टार्ट करेंगे, नुकलियर केमिस्ट्री, नाभी किये रसाएंगे नुकलियर केमिस्ट्री में जो मुख्य इंपोर्टन टोपिक है, वो इस प्रकार है, Stability of a Nucleus, N upon P or N upon Z ratio, Einstein-Mass-Energy Relation, Types of a Radio Activity, Group Displacement Law, Disintegration Series, Q-Values, Nuclear Cross-Section Explanation और Applications of a Radio Activity, तो आज हम फर्स्ट लेक्टर में हम नुकलियर के बारे में स्टडी करेंगे कि नुकलियर क्या है, इसके बारे में हम इसका introduction देखेंगे, कोई भी element है, या कोई भी atom है, जब हम उसकी structure के बारे में study करते हैं, तो हम यह पाते हैं, कि उसके मुख्य रूप से दो part होते हैं, एक central part, जो high density वाला होता है, और दूसरा outer part, या outer square, जो central part है, high density वाला है, उसका area बहुत कम होता है, उसका volume बहुत कम होता है, वो compact form में लगता है, जिसे अक्सरे diffraction या रदरफोर्ड का जो practical हमने देखा, उसके accounting हम यही देखते हैं, कि जो central part है atom का, वो high density वाला होता है, वहाँ पर positive charge का जो density है, वो बहुत अधिक होता है, तो atom को हम दो parts में divide कर रहे हैं, जो central part है, उस central part को हम, nucleus कहते हैं, उस nucleus के region में, जो changes होंगे, उन changes के बारे में, या उन changes का जो effect होगा, उसके बारे में जो study है, वही nuclear chemistry है, तो हम, nucleus में होने वाले changes से पहले nucleus का proper, उसका structure क्या है, उसका composition क्या है, उसके बारे में study करेंगे, तो कोई भी atom है, उस atom को, अगर हम उसके outer sphere के region को छोड़ कर जब उसको consider करते हैं, तो उसको हम nucleus या nucleide कहते हैं, और उसे हम इस प्रकार से represent करते हैं, Z, X, A, जहाँ X, symbol है उस chemical element का, जिसके nucleide के बारे में, जिसके nucleus के बारे में हम study करते हैं, Z, उसे nucleus में present protons की संख्या से है, जो की उसे element का atomic number भी होता है, Z, mass number है, जिसे हम A से represent कर रहे हैं, A is equal to होगा, Z plus N, जहाँ Z number of the protons है, N number of the neutrons है, अगर हमें neutrons की संख्या भी symbol में represent करनी हो, तो यहाँ पर हम neutrons की संख्या को represent करेंगे, जो chemical element का symbol है, उस symbol के right hand side में नीचे की तरफ, for example, carbon की जो nucleide है, उनको हम इस प्रकार से represent कर सकते हैं, 6C12 और 6C14 इस प्रकार से, 6C12 में carbon का जो nucleide है, उसका Z या proton number है 6, और mass number है 12, 6C14 में number of the protons है 6, और mass number है 14, तो इस symbol के according हम neutron की संख्या भी निकाल सकते हैं, जैसे यहाँ पर, first example में 6C12 में, proton की संख्या 6 है, total mass number 12 है, तो neutron की संख्या भी 6 होगी, तो हम यहाँ 6 लिख सकते हैं, 6C14 में इसी प्रकार जब हम number of N निकालेंगे, तो N is equal to A minus Z, तो 14 माने 6, 8, तो इसके लिए mass number है जाएगा 8, जब हम nuclear chemistry में, nucleus के बारे में study करते हैं, तो study करने के purpose से, इनको हम, अलग-अलग group में classify करते हैं, यह classification, दो प्रकार से किया जब सकते हैं, एक, जो nucleide है, उसके Z और N values के आधार पर, number of the proton, और number of the neutrons के आधार पर, और दूसरा, on the basis of stability, इस्ता ही तो के आधार पर, पहले हम देखते हैं, on the basis of their Z and N values, number of the protons, और number of the neutrons, जो value हैं, उनके according, classification के प्रकार से करेंगे, तो इसमें हम, first category में रख रहे हैं, isotopes, तो isotopes हम, उन नुक्लियाइट्स के लिए यूज़ करते हैं, जिनके लिए, उनका Z values तो सेम हो, लेकिन, उनकी जो N values हैं, वो एसमान हो, क्योंकि N value एसमान है, तो A का value भी एसमान ही आएगा, isotopes, क्योंकि Z का value सेम है, नमरों तो प्रोटोन सेम है, तो periodic table में, उनका position भी एक जगह ही होगा, that means हम कह सकते हैं, कि जो isotopes हैं, वो एक ही elements से related होते हैं, और example, जिसे hydrogen के लिए, अगर हम बात करें, तो hydrogen के जो isotopes हैं, वो यहाँ पर हमने तीन प्रकार के रिपरेजंट किये हैं, 1H1, 1H2, 1H3, तो यहाँ पर इन तीनों के लिए, Z value सेम है, 1, 1, 1, लेकिन इन तीनों के लिए, A value different है, 1, 2, 3, और यह A value different क्यों है, क्योंकि इनके लिए N value, भी अलग-अलग है, जैसे 1H1, जो प्रोटियम है इसके लिए, N का value 0 है, इसमें neutron kissing क्या 0 होती है, 1H2, deuterium में, neutron kissing क्या 1 है, और ट्राइटियम, 1H3 में, neutron kissing क्या 2 है, तो इस प्रकार से, जो isotopes हैं, उनमें, उनका Z value, सेम होता है, N और A value, differ होती है, दूसरे से भिन होती है, इसी प्रकार, ये next chlorine के, भिन प्रकार की जो isotopes हैं, वो show किया गए, यहां पर से सम देखनें की, इस आइटोचन के ही हैं, तो आवर्चारने में, इन तीनों के लिए position एक ही होगा, इसी प्रकार next है, आइसो बार, तो आइसो बार, यहां आइसो का मीन हुआ equal, और berries से बार लिया है, इसका मीन होता है heavy, तो अगर भार में समान हो, तो उनके लिए हम use करेंगे, आइसो बार्स, और भार को हम यहां represent कर रहे हैं, किसे A से, mass number से, तो इस प्रकार के, nucleide जिनके लिए, A value, mass number सेम हो, लेकिन, उनके लिए, Z और N value, ऐसमान हो, वो कहलेंगे, आइसो बार, पर एक्जामपल, 1S3 and 2HE3, यहां यह hydrogen का nucleide है, तुसरा helium का है, दोनों के लिए, mass number सेम है, 3, 3 है, इसलिए दोनों क्या है, आइसो बार है, दोनों के लिए, Z value, S मान है, इसके लिए 1 है, इसके लिए 2 है, जो tritium है, 1S3 है, इसके लिए, N का value 2 आएगा, और helium के nucleide के लिए, जो N, neutron का value है, वो, एक ही काई आएगा, तो Z का value भी आएशामान है, और N का value भी आएशामान है, इसी प्रकार, next example यह है, 6C14, और 7N14, carbon 14, और nitrogen 14, दोनों के लिए, mass number सेम है, इसका अएशाम क्या कह रहे हैं, कि यह, आइसो भार है, लेकिन दोनों के लिए, proton value और neutron value, ऐसामान है, next nucleide है, isotones, तो isotones, क्या होंगे, जिन में नम्बरों भी आएशामान होंगे, लेकिन उनकी, Z और A value, different होंगे, उसे इस प्रकार से, 1H3, 2H4, तो यहां जब, neutron value, हम देखेंगे, तो यहां पर, 1H3 में, neutron value 2, 2H4 में भी, neutron value 2, दोनों के लिए, अगर हम neutron की संख्या देखें, तो दो दो आ रही है, दोनों का value सेम है, इसलिए इनको हम, isotons कहेंगे, इसी प्रकार, next example में, 6C13, और 7N14, इन दोनों में, जब हम, इस formula की दोवारा, N का value निकालेंगे, तो वो N का value दोनों में, सेम आएगा, 7, 7 आ रहा है, इस कारण, यह दोनों क्या हैं, isotons हैं, और, इस category में, जो last class है, वो है, isomers, तो isomers क्या होते हैं, इस प्रकार की, nucleide, जिनके लिए, Z value, N value, A value, तिनों का मान समान हो, लेकिन, वो, उनका जो energy state है, वो है समान होता है, energy के according, वो भिन भिन है, एक, lower energy state में होता है, एक, higher energy state में होता है, एक, को हम isomers कहेंगे, इन में जो heavy, sorry, जो higher energy वाला होता है, उसे हम, M से represent करते हैं, meta stable, के लिए हम M यूज करते हैं, for example, जिसे cobalt के, दो isomer है, यहाँ पर, जिसे, मैंने एक को represent किया है, cobalt 60 M से, और दूसरे को cobalt 60 से, तो 60 M है, यह अधिक energy वाला है, meta stable है, इसी परकार, bromine के, दो isomer यह है, इन में energy state में, जो difference है, या इनका जो energy difference है, वो इनके, spin की वज़े से होता है, जो spins, नमबर है, वो change हो जाते हैं, इस परकार हमने, जो nucleus है, या nucleide है, उनका, Z और N value की आधार पर, classification का अधियन देखा, और यह पाया, कि Z और N value की आधार पर, जो nucleides हैं, उनको हम, 4 category में, डिवाड़ी कर सकते हैं, तो आज इतना ही, ओके, thank you, झापने हैं,